Hello and namaskar. Welcome again to this special show RD Burman Quiz Aur Kissey. सबसे पहले मैं प्रकृति आप सभी को दिल से thank you बोलना चाहती हूँ हमारे पहले ही एपिसोड को इतना ज़बरदस्त रिस्पॉन्स देने के लिए। आज के सेकंड एपिसोड में भी होंगी ढेर सारी बातें पंचम दा के बड़े फ़ैन Mr. Pankaj Thakker के साथ। साथ में होंगे rd burman के गानों और फिल्मों से जुड़े आज के क्विज के 10 सवाल। तो चलिए कंटिन्यू करते हैं पंचम दा का सफ़र पंकज सर के साथ। Pankaj sir, I am sure आप भी बहुत एक्साइटेड होंगे हमें ये पंचम राइड पे लेके जाने के लिए with so many fascinating stories and anecdotes.
Of course, I'm very excited and uh, I'm eager to continue from where we left last.
सच कहूँ तो मैं भी बहुत एक्साइटेड हूँ, पर उससे पहले हमारे ऑडियंस को हमारे क्विज का पहला क्वेश्चन दे देते हैं।
ज़रूर।
आपको क्विज फॉर्मेट तो पता ही होगा, but for the first time viewers मैं आपको फिर से एक बार क्विज के रूल्स बता देती हूँ। आपको हर क्वेश्चन के चार ऑप्शंस दिए जाएंगे, जिनमें से एक होगा उसका सही जवाब, और आपको सही जवाब व्हाट्सएप नंबर 8097426767 पर इस फॉर्मेट में भेजना है। You need to type RDB space question number space and then your chosen option. For example, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं RDB question 1B और RDB question 7C। आपके जवाब हमें व्हाट्सएप नंबर 8097426767 पर भेजिएगा वेडनेसडे 21 सितंबर शाम 6 बजे के पहले। सही जवाब भेजने वाले लकी विनर्स को मिलेगा RD Burman hit songs के यूट्यूब चैनल की तरफ से अट्रैक्टिव प्राइजेस। करेक्ट आंसर्स और लकी विनर्स के नाम इसी चैनल यानी RD Burman hit songs YouTube channel की कम्युनिटी पोस्ट के सेक्शन में अनाउंस किए जाएंगे अगले फ्राइडे यानी 23 सितंबर को शाम 6 बजे। So let's start with question number 1 और ये एक वीडियो क्लिप है।
जाने दो ना, हो जाने दो ना, छूना छूना मुझे छूना छूना, देखो छूना छूना छूना।
Name the playback singers of this song and your options are A. Asha Bhosle and Shailendra Singh, B. Asha Bhosle and S.P. Balasubramaniam, C. Lata Mangeshkar and Suresh Wadkar या D. Asha Bhosle and Hariharan. आपको बताना है कि इस सदाबहार गीत के गायक कौन हैं और आपके ऑप्शंस हैं A. Asha Bhosle and Shailendra Singh, B. Asha Bhosle and S.P. Balasubramaniam, C. Lata Mangeshkar and Suresh Wadkar या D. Asha Bhosle and Hariharan.
आपके जवाब हमें व्हाट्सएप नंबर 8097 426 767 पर भेजिएगा वेडनेसडे 21 सितंबर शाम 6 बजे के पहले। पंकज साहब ने लास्ट एपिसोड में हमें बताया उनके करियर का कैसे शुरुआत हुई, लेकिन उनका असली म्यूजिकल करियर का तूफान असली मायनों में अभी आना बाकी था।
सही बात है। 61 में जब छोटे नवाब करी तो it had 8 very good and varied songs, लेकिन पंचम को ऐसा कोई सक्सेस नहीं दिखा कि सडनली प्रोड्यूसर्स आने लगे कि भाई पंचम हमको तुमको साइन करना है। Nobody came in because Dada Burman, Madan Mohan साहब, रोशन साहब, everybody was there and nobody really went for Pancham. तो 4 साल तक उसके पास कोई फिल्म ही नहीं थी। एंड uh, दादा बर्मन ने तभी उसको एक बहुत अच्छी सीख दी थी कि भाई तुम जब आप प्रोफेशनल कंपोज़र हो तो तुम्हारा काम क्या है, हर सुबह उठना है, फ्रेश नहा धो के म्यूज़िक रूम में आना है और आपको गाने बनाना शुरू करना है। You to visualise situations, compose songs and keep them. जो टी सीरीज़ वालों ने म्यूज़िक बैंक सोचा 1987 में, वो पंचम ने और दादा बर्मन ने 1962-63 में कर लिया था कि गाने बनाओ, रिकॉर्ड करके साइड पे रख दो, कभी ना कभी काम आएंगे, उसको एनहांस करेंगे, एनरिच करेंगे। तो 61 से 65 का पंचम का जो फेज़ था, वहाँ every day possibly he was composing and keeping things aside, keeping stock ready for जब भी अपॉर्चुनिटी मिले। महमूद साहब ने दूसरी फिल्म बनाई Bhoot Bangla, Pancham was there, fabulous music again, फिर भी नथिंग हैपेंड। दोस्त के लिए फिल्म बना रहे हैं, कोई प्रोड्यूसर आता नहीं है, कहता कि चलिए पंचम। तीसरी एक फिल्म बनी तीसरा कौन, चौथी फिल्म बनी Pati Patni, again by Mahmood. So 3 out of 4 films were from Mahmood and he had by then started showing signs of uh, westernized music. Bhoot Bangla का भी साउंड देखेंगे तो it is clearly telling you कि भाई कुछ डिफरेंट होने वाला है। क्या होने वाला है वो अभी अगली पांचवी फिल्म में आएगा, बट तब तक there was that calm before the storm कि एक धमाका होने वाला है, एक तूफान आने वाला है, बट उसके पहले एक थोड़ा एवरीथिंग is quiet, धीरे धीरे हवा बढ़ती जा रही है एंड हवा बढ़ती जाएगी in in his next film.
आपकी बातें सुनकर मेरे जहन में तो बस एक ही गाना आ रहा है पंचम दा का, कल क्या होगा किसको पता, अभी ज़िंदगी का ले लो मज़ा।
सही मायनों में पंचम ज़िंदगी का मज़ा हर हर गाने के वक्त लेता था। उसके रॉ कंपोजिशन भी कभी आपको मौका मिले तो सुनिएगा, where he is enjoying conceiving a song and बहुत अच्छे कंपोजिशंस होते हैं, बट वो ट्रूली ही ट्रूली बिलीव्ड कि कल क्या होगा किसको पता, अभी ज़िंदगी का ले लो मज़ा।
तो इसी बात पे हम ऑडियंस के लिए अपना दूसरा सवाल रखते हैं। Where was R D Burman born? And your options are A Agartala, B Kolkata, C Gangtok या डी सिलीगुड़ी। अगर आपने एपिसोड वन में पंकज सर की बातें ध्यान से सुनी होंगी तो इस सवाल का जवाब आपको बड़ी आसानी से मिल जाएगा। आपको बताना है कि RD burman का जन्म कहाँ हुआ था और आपके ऑप्शंस हैं A Agartala, B Kolkata, C Gangtok या डी सिलीगुड़ी।
आपको अपना जवाब व्हाट्सएप नंबर 8097426767 पर अगले बुधवार यानी वेडनेसडे 21 सितंबर की शाम को 6 बजे तक भेजना है। सर, अब हमें बताइए R D Burman नाम के तूफान के बारे में।
Oh my God, 1966 में जो फिल्म रिलीज़ हुई तीसरी मंजिल, उसके लिए जब मजरूह साहब ने नासिर साहब से कहा कि पंचम अच्छा काम करने लगा है, आप उसको ट्राई करके देखें, तो नासिर साहब सेड कि शम्मी कपूर मेरे हीरो हैं, अगर वो अग्री करेंगे तो मैं I don't mind looking at him. And Shammi Kapoor साहब was, you know, before Teesri Manzil he had done Kashmir Ki Kali with O P Nayyar साहब and Evening in Paris with Shankar Jaikishan साहब। So he did not want to really try out R D Burman, a newcomer, क्यों करूँ मैं? तो व्हेन मजरूह साहब इंसिस्टेड सो मच, ने कहा कि एक बार मिल लो, और uh, पंचम को बुलाया गया। तो पंचम ने पहला गाना जो पेश किया है ना, ये because वो जो पहले मैंने आपको बताया कि Dada Burman had put in habit of composing, तो इसके पास सारे ही गाने प्रैक्टिकली तीसरी मंजिल के तैयार थे in raw form, not that it was a finished form, but raw form में उसके पास धुनें तैयार थी। एंड वो शम्मी कपूर के पास जब डेमोन्स्ट्रेशन करने गया तो पहला गाना गाया जो दीवाना मुझसा नहीं, that song is basically inspired from a Nepali tune. And जैसे ही पंचम ने पहली लाइन सुनाई तो शम्मी कपूर ने कहा बच्चे दूसरी लाइन ये है, करके उन्होंने दूसरी लाइन नेपाली में गा दी। पंचम नर्वस हो गया प्रैक्टिकली कि अब क्या करें यार, this man knows his music so well, अब मैं क्या करूँगा। तो तुरंत बाहर निकला एंड स्टार्टेड स्मोकिंग एंड थोड़ा नर्वसनेस में आ गया after he recompose himself. And then ओ मेरे सोना रे सोना, आजा आजा मैं हूँ प्यार तेरा, ओ हसीना जुल्फों वाली, सारे गाने उसने सुना दिए शम्मी कपूर साहब को। And Shammi Kapoor immediately agreed कि no problem, we'll go ahead. And ये मैं थोड़ा सा आपको शम्मी कपूर की स्टाइल में कहूँगा, Nasir mark my words, the music of this film is going to be a trend setter. So that's how that storm came in and practically blew off everything. उसके बाद जो भी हुआ, now people say that music industry में 1966 is a milestone जहाँ से एक नया ट्रेंड शुरू होता है।
तो इसी बात पे पंकज सर, चलो हमारे ऑडियंस से हम पूछते हैं हमारा नेक्स्ट सवाल। When was R D Burman born? And your options are A 27 June 1937, B 27 June 1940, C 27 June 1939 और डी 27 जून 1938। सवाल फिर से एक बार सुनिए, R D Burman का जन्म कब हुआ था, यानी उनकी बर्थ डेट आपको बतानी है। और आपके ऑप्शंस हैं A 27 June 1937, B 27 June 1940, C 27 June 1939 या डी 27 जून 1938।
आपके जवाब हमें व्हाट्सएप नंबर 8097426767 पर भेजिएगा वेडनेसडे 21 सितंबर शाम 6 बजे के पहले। So Pankaj sir, I am sure कि तीसरी मंजिल के बाद एक केओस हो गया होगा, एक R D Burman के नाम का तूफान आ गया होगा, उनको कितने ऑफर्स मिलते होंगे, तो क्या एक्सपीरियंस था ये?
आज हम जब तीसरी मंजिल की बात करते हैं तो हमको लगता है कि भाई इट इट हैपेंड, बट उस टाइम पे it was considered to be very different music and people did not embrace him कि आ जाओ यार, now we'll go to R D Burman because ये this is something new and nice. People always thought that this was a flash in the pan and, uh, somehow he didn't really get many, uh, offers again. उसका अपना दोस्त महमूद जब भी फिल्म बनाता तो पंचम को लेता, एंड उस, उसके बाद वाली जो एक फिल्म थी तीसरी मंजिल के बाद चंदन का पलना 1967 में, वहाँ पंचम ने इतना अच्छा म्यूजिक दिया, he was nominated for a classical song O Ganga Maiya, मगर ज्यूरी ने उसको वो अवार्ड डिनाई किया because they, they believe के जो आदमी तीसरी मंजिल बना सकता है, how can he be awarded with a award for classical music. तो he was not accepted, it was considered कि भाई ठीक है, हो गया हो गया। तो again he went back to his father's office so to say, Guide, Jewel Thief and then Talaash. इन सारी फिल्मों में you will see Sachin Dev Burman का म्यूजिक सडनली बहुत मॉडर्न लगने लगा था because पंचम की एक्स्ट्रा प्रेजेंस थी उन, उन फिल्मों में। But producers didn't come by him. It was a dull period for R D Burman the music director. S D Burman का बेटा था, first class, everything was nice, but R D Burman didn't have offers.
That's really strange. I mean आजकल तो एक भी गाना कुछ हिट हो जाए, ट्रेंड हो जाए इंस्टाग्राम पे, तो सब लोग उस आर्टिस्ट को चेस करने लगते हैं। They want to do events with them, they want to do more album with them. पर यहाँ पे पंचम दा का इतना हार्ड हिटिंग, इतना स्ट्रॉन्ग परफॉर्मेंस था तीसरी मंजिल में, फिर भी there was nothing for him. I think that's really strange to understand.
Absolutely, those times were different and वही था कि मैंने कहा ना कि besides Mahmood, Nasir Hussain was there with him. So 66 से 69 के बीच में नासिर साहब did बहारों के सपने विथ हिम एंड प्यार का मौसम with him, and Mahmood again did Padosan with him. So इन तीन फिल्मों के साथ Pancham was actually knocking the door of success के भाई साहब मैं आ गया हूँ, I am somebody, I am not just S D Burman son, I am R D Burman, open the door please. But door खुल नहीं रहा था तब तक। बट उसके बाद जो हुआ, you know, it's a different story. जब 1969 में आराधना सुपर हिट हो गई, तब times change for him. When he did Aradhana with S D Burman, there are controversial you know stories. Some people say that he had no role to play in Aradhana, well, whereas others say that he had every role to play in Aradhana. But Shakti Samant has gone on record saying that yes, he played a big part in the orchestration of Aradhana. आप रूप तेरा मस्ताना देख लो, सपनों की रानी देख लो, या कोरा कागज़ था ये मन मेरा का रेंडिशन देख लो, वो जो किशोर कुमार और R D Burman का जो साथ बाद में आता है उसकी झलक आपको वहाँ मिल गई थी सारी। And with Aradhana success, Shakti Samant signed Pancham for his next film within six months, Kati Patang. But वो कटी पतंग की स्टोरी पे हम आते हैं।
सो पंकज जी, आगे बढ़ने से पहले हम व्यूअर्स को एक और सवाल दे देते हैं जो है वापस एक visual question. Name the city in which this superhit song was picturised. आपको बताना है कि ये सुपरहिट गाना किस शहर में शूट किया गया है। And your options are A Panjim, B Mumbai, C Kolkata या डी चेन्नई। आपको बताना है कि ये सुपरहिट गाना किस शहर में शूट किया गया है और आपके ऑप्शंस हैं A Panjim, B Mumbai, C Kolkata या D Chennai. Don't forget to send your answers in the prescribed format by 21st September 6 PM on WhatsApp number 8097426767. अब चलते हैं पंचम दा के सफ़र के अगले पड़ाव पर। तो पंकज सर, क्या अब कामयाबी उनके दरवाजे पे दस्तक दे रही थी?
अनफॉर्चुनेटली नो, बट नासिर साहब ने तीसरी मंजिल के टाइम पे ही पंचम को छः फिल्मों के लिए साइन कर दिया था, अननेम्ड फिल्म्स, जो बाद में जाकर बहुत बड़ी बड़ी फिल्में बनी। तो नासिर साहब and Mahmood were with him, but और कोई नहीं था। और नासिर साहब ने बहारों के सपने 67 में बनाई, महमूद ने 68 में पड़ोसन बनाई, एंड 69 में प्यार का मौसम अगेन विथ नासिर साहब। आइकॉनिक फिल्म्स, आइकॉनिक सॉन्ग्स। मगर ऐसा लग रहा था कि जैसे पंचम कंटिन्यूसली दस्तक दे रहा हो कि भाई साहब R D Burman has arrived, please open the door. And industry was saying कि look, we know that you are S D Burman son, आप आइए आराम से। And Pancham was getting restless कि भाई साहब I am here.
Wow, ये जर्नी इतनी एक्साइटिंग हो गई, I can actually feel the goosebumps. लेकिन उससे पहले हम अपने ऑडियंस को एक नेक्स्ट क्वेश्चन दे देते हैं जो है वापस एक विजुअल क्वेश्चन.
बंगले के पीछे तेरी बेरी के नीचे, हरे पिया हरे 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 पिया, कांटा लगा हाय लगा, आजा राजा बंगले के पीछे तेरी बेरी के नीचे, हरे पिया हरे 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 पिया, कांटा लगा।
The question is, name the famous actress dancing in this chart buster song. And the options are A. Sadhana, B. Asha Parekh, C. Mumtaz या D. Mala Sinha.
इस फेमस गाने में डांस करने वाली पॉपुलर एक्ट्रेस का नाम बताइए और आपके ऑप्शंस हैं ए साधना, बी आशा पारेख, सी मुमताज़ या डी माला सिन्हा। सही आंसर आपको व्हाट्सएप नंबर 8097426767 पर वेडनेसडे 21 सितंबर की शाम 6 बजे तक भेजना है। वैसे इस सॉन्ग क्लिप को देखने के बाद I can't resist commenting that this original song sound so fresh, much better than its remix version done years later. तो पंकज सर, पड़ोसन और प्यार का मौसम के बाद क्या हुआ?
Well, uh, Pancham was assisting his father in, uh, Aradhana, and S.D. Burman was a little unwell at that point of time. But S.D. Burman was a sharp mind. उन्होंने सोचा कि जब तक मेरी प्रेजेंस है तब तक पंचम को कोई इंडिपेंडेंट कंपोजर की हैसियत से लेता नहीं है। तो first thing that he did was कि उन ज़माने में, अ, हर बंगाली म्यूजिक डायरेक्टर कैलकाटा जाता था दुर्गा पूजा के लिए, और वहाँ कुछ स्पेशल, जैसे यहाँ नवरात्रि में होता है वैसे दुर्गा पूजा में स्पेशली गाने क्रिएट होते थे और, अ, प्ले किए जाते थे। तो ही did not go to Calcutta in 67-68 and sent Pancham. तो पंचम ने जो प्यार का मौसम में जो तुम बिन जाओ कहाँ गाना जो है वो वहाँ उसने बंगाली में बनाया था, एक दिन पाखी उड़े। And that song really created an impression amongst the Bengalis there. फिर आराधना में जब पंचम को मौका मिला because of Dada being unwell, तो रिकॉर्डिंग रिकॉर्डिंग में इतना उसका प्रेजेंस था कि Shakti Samant also started feeling कि Pancham can be taken. And तीसरा ये हुआ कि एक बंगाली फिल्म थी राजकुमारी, वहाँ पंचम ने, अ, मॉडर्न बंगाली सॉन्ग्स बनाए विच वर रिजेक्टेड। तो छह गाने बने, all of them were, the film was rejected, but Shakti Samant had seen a spark in those and Pancham को कहा था कि भैया इसमें से दो तीन गाने मेरे लिए रिजर्व रखना। तो आराधना के सक्सेस के बाद जैसे ही उसने Kati Patang लॉन्च की तो दादा को कहा कि मैं ये पंचम के गाने भी यूज़ करूँगा इसमें। तो दादा अगेन थोड़ा सा सोचा कि यार how do you open the door for Pancham, and he says के सिंस पंचम के गाने तुम यूज़ कर रहे हो तो क्यों ना इंडिपेंडेंटली पंचम को ही फिल्म दे दो। तो ये फिल्म पंचम के हाथ लग गई। एंड अभी मैं जब थोड़ा आगे सोचता हूँ कि हरे रामा हरे कृष्णा में क्यों दादा ने पुल आउट कर लिया, सब्जेक्ट भाई बहन का था which did not, Dada did not like, और Devanand as a director Dada did not appreciate. But एक और कारण ये भी हो सकता है कि Dada wanted to create room for Pancham and therefore asked Devanand to take, uh, Pancham for Hare Rama Hare Krishna also. That changed everything for Pancham.
Pankaj sir, अब वक्त आ गया है ऑडियंस को क्वेश्चन नंबर 6 देने का।
ज़रूर।
तो आपका क्वेश्चन है, R D Burman didn't compose music for any film directed by, and your options are A Ramanand Sagar, B Subhash Ghai, C B R Chopra या डी यश चोपड़ा। आपको बताना है कि इनमें से किस डायरेक्टर के लिए R D Burman ने कभी भी म्यूजिक नहीं दिया है।
आपके ऑप्शंस हैं A Ramanand Sagar, B Subhash Ghai, C B R Chopra या डी यश चोपड़ा। सही जवाब आपको वेडनेसडे 21 सितंबर शाम 6 बजे के पहले व्हाट्सएप नंबर 8097426767 पर भेजना है। पंकज सर कहते हैं कि नाइनटीन सेवेंटीज़ में फिल्म और म्यूज़िक वर्ल्ड में एक क्रांति सी आ गई थी और ये रेवोल्यूशन के पीछे रिस्पॉन्सिबल सिर्फ R D Burman थे।
I would say R D Burman के साथ किशोर कुमार, राजेश खन्ना एंड आनंद बख्शी साहब भी थे। एंड वो रेवोल्यूशन शुरू हुआ आराधना के साथ। आराधना के बाद Kati Patang, again the same combination and बहुत ही बढ़िया गाने। उसके बाद कारवां, दो मोहम्मद रफ़ी साहब was there but R D Burman का तो वो पावरफुल रेंडिशन था ही था। एंड then फिर हरे रामा हरे कृष्णा आ गई, जहाँ पे on the one hand you have a cult song like Dum Maro Dum and on the other side you have the Nepali folk which is ओरे घुंघरू का बोले या कांची रे कांची रे। तो इतने अच्छे गाने बने, फूलों का तारों का सबका कहना है कि Devanand got a little scared about Dum Maro Dum कि इतना you know song was overpowering कि देखो दीवानों कहीं सबड्यूड हो जाएगा। तो he had said कि I will not record this song and Anand Bakshi and R D Burman insisted कि कुछ करके रिकॉर्ड करो। तो you will see that in film it is not in full, एक मुखड़ा है और फिर कहीं एक अंतरा बजता है, बट गाना कभी फुल बजा नहीं है। बट इतना अच्छा गाना था कि you know it has been a sort of cult song for the Hindi film industry.
मेरे कानों में तो बस दम मारो दम, पिया तू अब तो आजा और ना जाने कितने गाने बज रहे हैं। But it's time to move towards question number 7, which is again a visual round. Watch this video clip.
तुझसे नाराज नहीं जिंदगी, हैरान हूँ मैं, ओ हैरान हूँ मैं। तेरे मासूम सवालों से परेशान हूँ मैं, ओ परेशान हूँ मैं।
And here's your question. Name the playback singer of this song. And your options are A. Anup Jalota, B. Anup Ghoshal, C. Pankaj Udhas या डी. येसुदास। आपको बताना है इस गाने के सिंगर कौन है और आपके ऑप्शंस हैं A. Anup Jalota, B. Anup Ghoshal, C. Pankaj Udhas या डी. येसुदास। दोस्तों, आपके जवाब हमें व्हाट्सएप नंबर 8097426767 पर भेज दीजिए वेडनेसडे 21 सितंबर शाम 6 बजे से पहले। ये गाना भले ही एटीज़ का था, पर पंकज सर हमें फिर से सेवेंटीज़ में ले जाएंगे।
72 was the most prolific year for Pancham and, uh, अगर मैं सिर्फ उन फिल्मों के नाम ले लूँ तो मुझे गूज़बम्प्स आ जाते हैं। अपना देश, मेरे जीवन साथी, जवानी दीवानी, परिचय, रामपुर का लक्ष्मण, सीता और गीता, इतने बढ़िया गाने और एक नहीं सारे के सारे गाने उन फिल्मों के बहुत ही अच्छे थे। और यहाँ पंचम ने एक अपना स्टाइल भी बहुत स्ट्रांगली एंड एम्फेटिकली, uh, डेमोन्स्ट्रेट किया। Find me a song which is equivalent to दुनिया में लोगों को। Such high pitch, uh, Pancham's voice and heavy brass section orchestra, वो एक जगह पे है तो दूसरी जगह पे आप जवानी दीवानी का वो गाना देखिए, जाने जहाँ ढूंढता फिर रहा। Kishore Kumar singing on a high pitch and suddenly Asha Bhosle goes down to a very low pitch, and उस गाने का जो mixing, balancing, handling, the design is superb.
Wow, इतनी सारी कल्ट मूवीज और इतने आइकॉनिक गाने। जैसे जैसे बातें आगे बढ़ती जा रही है हमें लग रहा है R D Burman के कितने पहलू हैं जिसको हम नहीं जानते।
मैं भी इनफैक्ट नहीं जानता आज तक।
तो दोस्तों बातें तो जारी रहेंगी, पर इस सवाल के बाद ये रहा आपका next question. Name the actor who made his debut in Love Story, which has R.D. Burman superhit music. And the options are A. Sanjay Dutt, B. Kumar Gaurav, C. Sunny Deol या D. Rajiv Kapoor. R.D. Burman के सुपरहिट म्यूजिक वाली फिल्म लव स्टोरी में किस एक्टर ने अपना डेब्यू किया था? और आपके ऑप्शंस हैं A. Sanjay Dutt, B. Kumar Gaurav, C. Sunny Deol या D. Rajiv Kapoor. Don't forget to send your answers in the prescribed format by 21st September 6 p.m. on WhatsApp number 8097426767.
1973 was again a very big year for Pancham. 20 फिल्में रिलीज हुई थी। आ गले लग जा मनमोहन देसाई साहब के साथ, अनामिका ताहिर हुसैन के साथ, ताहिर हुसैन मतलब आमिर खान के डैडी, झील के उस पार, नमक हराम ऋषिकेश मुखर्जी के साथ, यादों की बारात नासिर हुसैन और सुबोध मुखर्जी साहब की फिल्म मिस्टर रोमियो। अब मिस्टर रोमियो से एक बहुत इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ पंचम की हमारे सामने आती है कि Pancham always did justice to his films. Film छोटी हो बड़ी हो, अच्छे एक्टर्स हो और मॉडेस्ट एक्टर्स हो, बट उसका music is top class. And Mister Romeo में you will have to actually listen to the songs of Mister Romeo to understand कि what did Pancham deliver. He always delivered the best, irrespective of सामने पैसा है नहीं है, जो भी हो, take the best from me, that's Pancham.
Wow, मतलब 20 movies in 1 year, मतलब अराउंड 100 सॉन्ग्स और सब अलग मूड, सब अलग जॉनर, अलग style. I think he was no less than a creative genius.
यहाँ मैं I would like to, uh, probably you know highlight कि जब आप 20 या 100 या 120 गाने एक साल में करते हैं, that means every third day a song is completed, finished and recorded. मतलब सॉन्ग का आइडिया समझना, सॉन्ग का आइडिया डेवलप करना, उसकी धुन बनाना, उसमें म्यूजिक फिट करना, उसमें वर्ड्स लाना, रिकॉर्डिंग करवाना एंड डिलीवर करना, all that happening every third day for the whole year.
They say Pancham had booked film center for the entire year. Not a single day a film center was used by anybody else for the morning session. It was Pancham and Pancham only.
तो आज का अगला सवाल पंचम दा की म्यूजिक वाली 1973 की ही फिल्म से है, जो एक विजुअल क्वेश्चन है। पहले आप ये सॉन्ग क्लिप देख लीजिए।
क्या नजारे, क्या सितारे, सबको है इंतजार, सब है बेकरार, तू कब सब देखेगी। हर कली में, हर गली में देखेगी मेरा प्यार, प्यार की बहार, तू सब जब देखेगी।
आपका क्वेश्चन है, name the film from which this song clip is taken and your options are A Loafer, B Jheel Ke Us Paar, C Blackmail और डी जुगनू। बताइए हमें कि ये गाना कौन सी फिल्म से लिया गया है। और आपके ऑप्शंस हैं ए लोफर, बी झील के उस पार, सी ब्लैकमेल या D Jugnu. Don't forget to send your answers in the prescribed format by 21st September 6 p.m. on WhatsApp number 8097 426 767. Sir, I'm sure our viewers would love to know about Pancham Da's love story, his personal life, his marriage. तो उसके बारे में कुछ बताइए।
Yeah. Pancham got married in about 66-67. वो एक छुट्टी पर गया था दार्जिलिंग, जहाँ रीटा पटेल उनको मिली और फिर somehow प्यार बढ़ा, whatever happened, they got married. And, uh, Meera Dev Burman did not perhaps like this, uh, association of ma- or marrying a Gujarati girl. तो she bought a separate house for Pancham and पहले ही दिन से उसको अलग रखा। एंड टाइमिंग कुछ ऐसा था उसकी शादी का कि शादी के बाद सडनली पंचम की दुकान चल पड़ी थी। He had so many films that he wanted to, you know, spend time practically 24 hours composing. And Rita Patel was getting bored and, uh, वही झगड़े जो हस्बैंड वाइफ में होते कि काम तो ठीक है लेकिन हॉलिडे जाना है, ये है वो है। शायद उस तनाव में उनका मैरिज टूट गया। And they perhaps divorced in 72, 73, somewhere around that time. उसी टाइम पे professionally Asha Bhosle and Pancham were really, you know, succeeding together. जितने गाने करते सारे सुपरहिट हो जाते। उनकी म्यूजिकल केमिस्ट्री इतनी स्ट्रांग होती जा रही थी कि, uh, as if they were made for each other.
सो ये एक एसोसिएशन जिसको मैं टेक्निकली मैरिज नहीं कहूँगा, though they were married, they got married in 80, but it was a bond of two musical personalities and very strong, very powerful personalities who got together to, to compose more and more songs in life. So Pancham का जो पर्सनल लाइफ का जो शौक था, सबसे पहली बात तो, uh, his, his personal choice was music and nothing else. Music के अलावा he loved eating, he loved obviously drinks and smoking and all that, but खाने पीने का इतना शौक था कि अपने गार्डन में he used to grow 40 different breeds of chilies, मिर्ची।
Wow.
And वही कि अगर उसके घर कोई आए तो बिना खाना खाए जा ही नहीं सकता। तो पर्सनल लाइफ को कहे तो he was again a very good host. Durga Puja के दिन सारी फिल्म इंडस्ट्री उसके घर खाना खाती, but his marriage as in marriage didn't work. And Asha Bhosle के साथ marriage was a different kind of a marriage.
Two persons come together for life, bound by a strong musical bond. उसी से मुझे याद आती है पंचम दा की लाइफ पे बनी एक इंटरेस्टिंग डॉक्यूमेंट्री। तो उसी नोट पे होगा आज के एपिसोड का आखिरी question. And the question is, name the biopic made on R D Burman which won 2 national awards. And the options are A. Pancham Unmixed, B. Pancham Magic, C. Musical Maestro R D Burman या D. Pancham Unplugged. दोस्तों, RD Burman पर बनाए गए बायोपिक का नाम बताइए जिसे 2 नेशनल अवार्ड्स मिले थे। एंड आपके ऑप्शंस हैं A. Pancham Unmixed, B. Pancham Magic, C. Musical Maestro R D Burman या डी. पंचम अनप्लग्ड। आपके जवाब हमें व्हाट्सएप नंबर 8097426767 पर 21 सितंबर के शाम 6 बजे तक भेज दीजिए। Pankaj sir, before winding up today's episode, हमें पंचम दा के बारे में और भी कुछ बातें बताइए।
Pancham was fond of, as much fond of cooking as he was fond of eating. तो कई बार ऐसा मैंने, अ, पढ़ा भी है कि थाईलैंड में, अ, किसी, अ, शेफ के पास उन्होंने, अ, टॉम यम सूप की रेसिपी पूछी थी। This is Kavita Krishnamurthy, uh, she said in an interview. And Saraswati Puja के लिए Pancham would always cook himself. तो ये हुई कुकिंग वाली बात। He had a favourite colour of which is the colour red. तो you will always find him wearing a red scarf या, uh, uh, red cap whatever. And उसको गाड़ियों का भी बहुत शौक था। uh, मैंने उसके ड्राइवर का एक इंटरव्यू, uh, सुना था जहाँ he talked about a Datsun car. अभी डैटसन कार आज के ज़माने में इतनी पॉपुलर नहीं है, लेकिन उस ज़माने में एक इम्पोर्टेड गाड़ी डैटसन होना, and this is an unverified fact कि he had 12 cars at one point of time, which I don't honestly speaking believe, but हो भी सकता है, who knows. But there are hardly any people left to confirm this के 12 गाड़ियाँ थी उसके पास। But those was his, you know, शौक जिसको कहते हैं।
Pancham was once upon a time alleged about copying Western music. Western music देता था, इंस्पायर ज़रूर होता था। तो मुझे याद है 1973-74 में गुजराती न्यूज़पेपर में एक आर्टिकल आया था कि पंचम म्यूज़िक बनाता ही नहीं है, वो सिर्फ 9-10 गाने एक इंस्ट्रूमेंट, एक गैजेट में डाल देता है एंड इलेवेंथ ट्यून बाहर निकल आती है automatically. This was lack of understanding of people during those times. 73-74 में एक सिंथेसाइजर आया था कॉल्ड मूग सिंथेसाइजर, जिस पे आप you could tweak hundreds of knobs and create sounds, you know, wow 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 wow, ऐसे सारे साउंड्स पंचम अपने यूनिक साउंड्स निकाल के कंपोज करता था। But people did not have that understanding then they felt के पंचम 10 ट्यून डालता है उसमें और 11वीं ट्यून अपने आप रेसिपी बन के बाहर आ जाती है। एंड जितना भी म्यूजिक उसने कॉपी किया, कभी ही never claimed full credit for those song कि मैंने कंपोज किया है। He quietly took some bars out of a particular song and जिसको कहते हैं ना कि आपने एक डिज़ाइन देख ली और उसमें से अप, अपना एक दूसरे, दूसरा पिक्चर क्रिएट कर लिया। तो in normal life you and I, the moment I like your dress, I will tell my wife कि तुम वैसा ही ड्रेस सिलवा लो, तो थोड़ा वेरिएशन के साथ वो ड्रेस बन जाता है ना, अच्छा लगने लगता है। तो whenever he was inspired by a tune और a song, he would draw the essence and make that song his own. Take the example of Mehbooba O Mehbooba, which is such a beautiful song. Actually, it is supposed to be inspired from a, a song called Say You Love Me by an uh, artist called Demis Roussos. So somebody did some research कि ये Demis Roussos ने पहली बार कंपोज किया कि क्या था, तो it went backwards to some earlier years. Finally, it is traced to 17th century Greek folk.
फूल बहारों से निकला चाँद सितारों से निकला दिन डूबा। महबूबा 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 महबूबा।
17th century Greek folk किसी ने थोड़ा यूज़ किया, थोड़ा यूज़ किया, करते करते आके RD BURMAN पे अटक गया। एंड जब वो RD BURMAN पे अटका तो इससे बेहतर बाद में कभी नहीं बना है।
Thank you so much, Pankaj sir, to come to this show and share your information, your knowledge about R.D. Burman's journey, उनके important milestones के बारे में, उनकी cult movies और गानों के बारे में share करने के लिए. I would like to thank you on behalf of all of the viewers.
It's always been a pleasure to be a part of anything that has the name R D Burman. Thank you so much.
And friends, don't forget to watch the next two episode of this series, जब पंकज सर हमें पंचम दा की लाइफ के इंपॉर्टेंट माइलस्टोन्स का सफ़र कराएंगे। Also, don't forget to send your answers before 21st September by 6 p.m. And do share this episode's link with your friends and family and ask them to subscribe to RD Burman Hit Songs YouTube channel. Till then, goodbye, take care, keep watching our channel RD Burman Hit Song. This is me, Prakriti, signing off.